इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है इससे हवा को अंदर और बाहर जाने में आसानी होती है ये आपकी छाती में जकरन, सांस की तकलीफ, घर घराहट और खांसी जैसे लक्षन उसे राहत देगा और आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने में मदद करेगा Combimist LCFE Free Inhaler एक सुरक्षित और असरदार दवा है ये आमतोर पर कुछ ही मिंटों में काम करना शुरू कर देता है और प्रभाव कई घंटों तक रह सकता है जब तक आपको अपने डॉक्टर से सलाह न दी जाए तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें इसे ठीक से काम करने के लिए आपको अपने Inhaler का सही तरीके से उप्योग करने की आवश्यक्ता है यदि आप निश्चित नहीं है तो अपने डॉक्टर या नस से पूछें उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें Inhaler को हिलाएं जब आप मुझ से सांस ले रहे हों तो दवा छोड़ने के लिए Inhaler को एक बार दबाएं और 10 सिकंड के लिए अपनी सांस रोक कर रखें तब तक दोहराएं जब तक आप डॉक्टर द्वारा सुझाए गए कश की संख्या में श्वास नहीं लेते हैं इसके बाद अपने मुझ को पानी से अच्छी तरह से धोले और इसे बाहर थूख दे Combimis Tales CFE Free Inhaler दो दवाओं का एक मिश्रन हैलेवसल बुटामॉल और एप्रेट्रोपियम लेवसल बुटामॉल एक ब्रॉंको डायलेटर है जबकि एप्रोट्रोपियम एक एंटी क्लिनजिक है वे वायुमार्ग में मानस्पेशियों को आराम देकर काम करते हैं और वायुमार्ग को चौड़ा करते हैं साथ में वे सांस लेना आसान बनाते हैं वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन उन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद